Hello friends, welcome to success Kendra. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम bihar police constable भर्ती परीक्षा जो 8 मार्च को होना है उसके लिए कुछ महत्वपूर्ण अति संभावित प्रश्नों को कवर करेंगे। फ्रेंड्स, ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और जो 12 तारीख का आपके पेपर हुआ था उसी पैटर्न पर आधारित है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहेंगे। वीडियो के लास्ट में आपसे एक अभ्यास प्रश्न पूछा जाएगा जिसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में देकर जरूर बताइएगा। दोस्तों, अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए शुरू करते हैं और लेते हैं इस सेट का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न देखिए, पहला प्रश्न है कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार मौर्य काल में नगर का कोतवाल क्या कहलाता था। फ्रेंड, इस तरह के प्रश्न जो 12 जनवरी को पेपर हुआ था आपका, उसमें पूछा गया था और इस टाइप के मैंने करीब 7 से 8 प्रश्नों को कवर करवा दिया हूँ। आज का यह प्रश्न देखिए कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार मौर्य काल में नगर का कोतवाल क्या कहलाता था। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, पौर। याद रखिएगा, ये जो नायक है इसको भी जानना काफ़ी ज़रूरी होता है। ये जितने भी पद हैं ये सारे मौर्यकालीन हैं। नायक कौन होता था? तो नगर रक्षा का अध्यक्ष या फिर युद्ध क्षेत्र में सेना का नेतृत्व करने वाला अधिकारी होता था। उसके बाद फ्रेंड, ये दंडपाल जो है ये कौन होता था? तो सेना का सामान एकत्र करने वाला। और प्रशस्ता जो था ये कारागार के अध्यक्ष को कहा जाता था। तो फ्रेंड, जितनी बातें मैं बताता हूँ उनको आप ज़रूर सुनिएगा। दूसरा प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सा कर केंद्र सरकार द्वारा नहीं लगाया जाता है? फ्रेंड, इसमें से पूछा जा रहा है कि केंद्र सरकार द्वारा नहीं लगाया जाता है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, कृषि कर। याद रखिएगा, कौन सा कर केंद्र सरकार के द्वारा नहीं लगाया जाता है? तो कृषि कर। तीसरा प्रश्न ले लेते हैं। तीसरा प्रश्न, निम्न में से क्या व्यक्ति स्वातंत्र का संरक्षण करता है? तो फ्रेंड, इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, बंदी प्रत्यक्षीकरण। आप सभी जानते हैं कि सर्वोच्च न्यायालय को 5 प्रकार का रिट जारी करने का अधिकार है अनुच्छेद 32 के तहत। आपको यह आर्टिकल भी याद रखना है, 32 के तहत 5 प्रकार के रिट सर्वोच्च न्यायालय को जारी करने का अधिकार है। ये जो बंदी प्रत्यक्षीकरण है, इसके द्वारा न्यायालय बंदीकरण बनाने वाले अधिकारी को आदेश देता है कि वह बंदी बनाए गए व्यक्ति को निश्चित स्थान और निश्चित समय के अंदर उपस्थित करे, जिससे कि न्यायालय बंदी बनाए जाने के कारणों पर विचार कर सके। यहाँ जो अधिकार परीक्षा लेख देख रहे हैं यह क्या है? तो जब कोई अधिकारी अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर कार्य करने लगता है तब सुप्रीम कोर्ट यह रिट जारी करता है। परमादेश है, जब कोई अधिकारी अपने सार्वजनिक कर्तव्य का निर्वहन नहीं करता है तो सुप्रीम कोर्ट इस रिट को जारी करके उसके अपने कर्तव्यों का निर्वहन करने का आदेश देता है। तो ध्यान रखिएगा। चौथा नंबर प्रश्न देखिए, निम्न में से किसका संबंध पंचायती राज से है? तो फ्रेंड, ये जो कमेटी है ये कौन सी कमेटी पंचायती राज से संबंधित है? तो फ्रेंड, सबसे पहले आप जानिएगा 4 महत्वपूर्ण कमेटियां थी पंचायती राज से, इनको आप जरूर ध्यान रखिएगा। पहला तो ये हो गया इसका आंसर बलवंत राय कमेटी। उसके बाद फ्रेंड दूसरा याद रखिएगा अशोक मेहता समिति। तीसरी कमेटी है पीवी के राय समिति और चौथी एल एम सिंघवी समिति। तो ये चारों समितियां हैं पंचायती राज से संबंधित हैं, इनको आप ध्यान रखिएगा।
फ्रेंड्स, आपके एग्जाम में केवल चार दिन और शेष रह गए हैं। अगर आपने हमारे सभी वीडियोज़ को नहीं देखा है तो एक बार ज़रूर देख लीजिए। सभी वीडियोज़ का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आइए मैं आपको बताता हूँ कि आप उन वीडियोज़ तक तो कैसे पहुँच सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप देखिए, यहाँ पे आपको एक एरो का निशान दिख रहा होगा। इस एरो के निशान पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, देखिए आपको bihar police से संबंधित जितने भी हमारे वीडियोज़ हैं यहाँ आपको दिखाई देने लगेंगे। फ्रेंड्स, एग्जाम से पहले आप एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। आइए पाँच नंबर देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह सूर्य की परिक्रमा करने में अधिकतम समय लेता है? फ्रेंड, यहाँ पे ग्रह बना लीजिए, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, शनि ग्रह। शनि ग्रह कितने वर्षों में सूर्य की परिक्रमा करता है? तो याद रखिएगा उनतीस दशमलव पाँच वर्ष में। और ये जो बृहस्पति है ये ग्यारह दशमलव नौ वर्ष में सूर्य की परिक्रमा करता है। और सूर्य की परिक्रमा करने में सबसे कम समय लेता है बुध, यह मात्र अट्ठासी दिनों में ही सूर्य की परिक्रमा कर लेता है। तो ध्यान रखिएगा। और सूर्य का सबसे निकटतम ग्रह भी कौन सा है? बुध ही है। छठा प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन द्वारा उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु सीमा साठ से बासठ वर्ष कर दी गई? फ्रेंड, यहाँ आप बासठ वर्ष बना लीजिए, साठ से बासठ वर्ष कर दी गई। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, पंद्रहवां संविधान संशोधन। और ध्यान रखिएगा ये पंद्रहवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में हुआ था, तो आपको सन भी याद रखना है। छठ सातवां प्रश्न देखिए, भारत के प्रथम फील्ड मार्शल कौन थे? तो फ्रेंड्स, भारत के प्रथम फील्ड मार्शल थे K M Cariappa. Option B जो है इसका सही जवाब होगा। आठ नंबर देखिए, संसद की प्रत्येक बैठक के पहले घंटे को क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, प्रश्नोत्तर काल। पहले घंटे को प्रश्नोत्तर काल कहा जाता है और प्रश्नोत्तर काल के ठीक बाद का जो समय होता है उसको शून्य काल कहा जाता है। तो आप ये भी ध्यान रखिएगा। उसके बाद नौ नंबर देखिए, चंदेरी का युद्ध कब और किसके बीच हुआ था? तो फ्रेंड, चंदेरी का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी में बाबर और मेदिनी राय के बीच। ऑप्शन बी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। और इस युद्ध में बाबर की जीत हुई थी और मेदिनी राय हार गए थे। उसके बाद फ्रेंड ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में चंदावर का युद्ध हुआ था। याद रखिएगा ये जो युद्ध हुआ था ग्यारह सौ चौरानवे में हुआ था चंदावर का युद्ध, और मोहम्मद गोरी और जयचंद के बीच हुआ था। इसमें मोहम्मद गोरी की जीत हुई थी। दस नंबर देखिए, मूत्र में किसकी मात्रा बढ़ने से पीलिया रोग होता है, यानी जॉन्टिस रोग होता है। तो फ्रेंड ये पीलिया जो रोग है, जॉन्टिस है, ये विषाणु से होने वाला रोग है। और मूत्र में जब बिलीरुबिन की मात्रा बढ़ जाती है तो पीलिया रोग होता है। और ये बिलीरुबिन कैसे बनता है? तो बिलीरुबिन एक भूले भूरे रंग का, याद रखिएगा भूरे पीले रंग का द्रव्य होता है जो लाल रक्त कोशिकाओं के विखंडन से बनता है। याद रखिएगा किसके विखंडन से? लाल रक्त कोशिकाओं के। और मूत्र का रंग जो पीला होता है वो यूरोक्रोम के कारण होता है।
फ्रेंड्स, अगर आपने इन 100 प्रश्नों की सीरीज़ को नहीं देखा है तो एक बार ज़रूर देख लीजिए। ये वीडियो जो है आपके लिए रामबाण साबित होने वाला है। आप एक बार 100 प्रश्न यहाँ देख रहे हैं, 100 अति संभावित प्रश्न का ये दूसरा सेट है और पहला सेट, दोनों वीडियोस मैंने अपलोड कर दिया है। इन वीडियोस को आप ज़रूर देख लीजिएगा। 11 नंबर है, ओखा पोर्ट कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड, ओखा पोर्ट कहाँ है? ये है गुजरात में। याद रखिएगा, ओखा पोर्ट कहाँ है? गुजरात में है। ये सौराष्ट्र के उत्तरी पश्चिमी सीमा पर स्थित है। 12 नंबर देखिए, किस नदी पर शिव समुद्रम जलप्रपात स्थित है? तो फ्रेंड्स, शिव समुद्रम जलप्रपात है कावेरी नदी पर। ऑप्शन ए जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। और ये कहाँ है, किस राज्य में है, तो इसको भी ध्यान रखिएगा, ये है कर्नाटक में। तेरह नंबर देखिए, संसार का सर्वप्रथम लिखित संविधान किस देश में लागू हुआ था? तो फ्रेंड्स, सर्वप्रथम लिखित संविधान पूछा जा रहा है, तो ये लागू हुआ था संयुक्त राज्य अमेरिका में। याद रखिएगा, संसार का सर्वप्रथम लिखित संविधान सत्रह सौ नवासी ईस्वी में, याद रखिएगा सत्रह सौ नवासी ईस्वी में अमेरिका में लागू हुआ था। चौदह नंबर देखिए, पीत आतंक के नाम से किसको संबोधित किया जाता था? तो फ्रेंड, पीत आतंक के नाम से किसको संबोधित किया जाता था, कई बार मैं बता चुका हूँ। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, जापान को। और फ्रेंड, ये जो चीन है इसको एशिया का मरीज कहा जाता है। याद रखिएगा, इसको एशिया का मरीज कहा जाता है और तुर्की को यूरोप का मरीज कहा जाता है। फ्रेंड्स, ये जितने भी प्रश्न हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये सारे 12 तारीख के पैटर्न पर आधारित हैं। 12 तारीख का जो पेपर हुआ था उसी पैटर्न पर आधारित है। 15 नंबर देखिए, सौरमंडल का सबसे बड़ा ज्वालामुखी ओलिम्पस मेसी किस ग्रह पर स्थित है? फ्रेंड्स, इससे पहले हम लोगों ने देखा था कि सबसे ऊंचा सौरमंडल का कौन सा पर्वत है, निक्स ओलंपिया, और ये किस ग्रह पर है? मंगल ग्रह पे। और साथ ही साथ सौरमंडल का सबसे बड़ा जो ज्वालामुखी है ओलिम्पस मेसी, ये भी मंगल ग्रह पर ही स्थित है, ध्यान रखिएगा। मंगल ग्रह के दो उपग्रह मैंने बताया था आपको, फोबोस और डीमोस। याद रखना है, फोबोस और डीमोस। उसके बाद फ्रेंड 16 नंबर देखिए, भारत के निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में शीतकाल में वर्षा होती है? तो फ्रेंड, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, उत्तर पश्चिम में। और ये क्यों होती है तो ये भी याद रखिएगा, पश्चिमी विक्षोभ के कारण। याद रखिएगा, पश्चिमी विक्षोभ के कारण उत्तर भारत में शीतकाल में वर्षा होती है। और फ्रेंड, उत्तरी पूर्वी मानसून के कारण तमिलनाडु, कर्नाटक और केरल में अक्टूबर से नवंबर के मध्य में झंझावती वर्षा होती है। याद रखिएगा, उत्तरी पूर्वी मानसून के कारण तमिलनाडु और कर्नाटक में अक्टूबर से नवंबर के मध्य में वर्षा होती है। सत्रह नंबर देखिए, दृष्टि और श्रवण का नियंत्रण किसके द्वारा होता है?
तो फ्रेंड दृष्टि और श्रवण का नियंत्रण होता है कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिन के द्वारा। ऑप्शन डी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। यहाँ जो आप देख रहे हैं सेरिब्रम, यह हृदय का, ये माफ़ कीजिएगा, ये मस्तिष्क का सबसे महत्वपूर्ण भाग होता है। और जितनी भी क्रियाएं हैं जैसे स्मरण शक्ति, प्यार, घृणा, ये सारे सेरिब्रम के द्वारा ही नियंत्रित होता है। उसके बाद फ्रेंड मेडुला ऑब्लोंगेटा है, इससे क्या होता है, छींकना, खांसना और उल्टी करना, ये सारी क्रियाएं मेडुला ऑब्लोंगेटा के द्वारा नियंत्रित होता है। तो ध्यान रखिएगा दृष्टि और श्रवण ये भी इंपॉर्टेंट है, ये होता है कार्पोरा क्वाड्रिजेमिन के द्वारा। अठारह नंबर है, इनमें से कौन एंटीपायरेटिक्स के उदाहरण है? तो फ्रेंड याद रखिएगा कौन एंटीपायरेटिक्स के उदाहरण है इसमें से, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी क्रोसिन। ये जो आप सल्फा पायरिडीन देख रहे हैं, ये सल्फा पायरिडीन क्या है, ये एक सल्फा ड्रग्स है। उसके बाद फिनॉल फ्रेंड, फिनॉल क्या है, एंटीसेप्टिक है, और क्लोरोमाइसिटिन जो है एंटीबायोटिक है। और ये जो क्रोसिन है ये एंटीपायरेटिक्स का एक उदाहरण है। उन्नीस नंबर देखिए, वर्तमान में कितने राज्यों में द्विसदनीय व्यवस्था है? तो फ्रेंड द्विसदनीय का मतलब होता है कि जिस राज्य में विधानसभा और विधान परिषद हो। तो फ्रेंड पहले ये कितने राज्यों में थे, वर्तमान में अब कितने राज्यों में है? तो बताइए राइट आंसर इसका क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड ऑप्शन बी छः राज्यों में। ये छः राज्य कौन से हैं? उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र, Bihar, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना। पहले ये सात राज्यों में थे जम्मू कश्मीर में, लेकिन जम्मू कश्मीर को अब राज्य का दर्जा ले लिया गया है वापस और उसको केंद्र शासित प्रदेश घोषित कर दिया गया है। तो इस तरह से अब कितने राज्यों में है? छः राज्यों में है। बीस नंबर देखिए, शिवाजी के अष्टप्रधान में सैन्य प्रधान को क्या कहा जाता था? तो फ्रेंड सैन्य प्रधान को क्या कहा जाता था? सरिये नौबत। याद रखिएगा क्या कहा जाता था? सरिये नौबत। ये जो वाक्यानवीश है, ये वाक्यानवीश अष्टप्रधान का ही एक पद होता था। ये कौन होता था वाक्यानवीश? तो वाक्यानवीश होता था फ्रेंड सूचना एवं गुप्तचर विभाग का प्रमुख। सुमंत जो होता था ये अष्टप्रधान में विदेश मंत्री को कहा जाता था। और पेशवा का पद आप सभी जानते हैं कि काफ़ी महत्वपूर्ण होता था और सबसे सम्मानीय पोस्ट होता था और ये राज्य का प्रशासन एवं अर्थव्यवस्था की देखरेख करता था। इक्कीस नंबर देखिए, इक्कीस नंबर है मिडनाइट चिल्ड्रन पुस्तक किसने लिखी है? तो फ्रेंड काफ़ी फेमस पुस्तक है मिडनाइट चिल्ड्रन और ये लिखा है सलमान रुश्दी ने। ऑप्शन डी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। अरुंधति राय की पुस्तक है a god of small thing, याद रखिएगा। तस्लीमा नसरीन की लज्जा और विक्रम सेठ का सूटेबल बॉय या फिर द गोल्डन गेट, ये दो पुस्तकें इनकी महत्वपूर्ण हैं, विक्रम सेठ की सूटेबल बॉय और द गोल्डन गेट.
बाईस नंबर देखिए, कार्बन की संयोजकता कितनी है? तो फ्रेंड कार्बन की संयोजकता कितनी होती है? चार होती है। याद रखिएगा कितनी है? चार होती है। कार्बन का परमाणु संख्या कितना होता है? छः होता है। आइए इसका विन्यास देखिए, इलेक्ट्रॉनिक्स विन्यास इसका कितना होता है? दो और चार होता है। ये चार जिसके आउटर सेल में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? चार इलेक्ट्रॉन है। यही जो चार इलेक्ट्रॉन हैं यही संयोजक संयोजकता कहलाते हैं और यही रासायनिक बंधन होता है, उसमें भाग भी लेते हैं। तो ध्यान रखिएगा। तेईस नंबर है, इजारेदारी प्रथा किससे संबंधित है? तो फ्रेंड इजारेदारी प्रथा जो है ये भू राजस्व से संबंधित है। भू राजस्व से संबंधित कुछ और प्रथा हैं, उनको भी याद रखिएगा। पहला हो गया कौन सा? इजारेदारी प्रथा। ये सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में, याद रखिएगा सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में वारन हेस्टिंग्स ने लागू कराया था। उसके बाद फ्रेंड अस्थायी बंदोबस्त व्यवस्था, यही भी भू राजस्व से संबंधित है। अस्थायी बंदोबस्त व्यवस्था जिसे सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में लॉर्ड कॉर्नवालिस ने लागू किया था। उसके बाद है रैयतवाड़ी व्यवस्था जिसको थॉमस मुनरो ने लागू किया था, और महालवाड़ी व्यवस्था ये भी लॉर्ड हेस्टिंग के द्वारा लागू किया गया था। तो फ्रेंड ध्यान रखिएगा। चौबीस नंबर देखिए, बैंक ग्राहकों की सावधि जमाओं पर दी जाने वाली ब्याज की दर को क्या कहा जाता था? तो फ्रेंड ये क्या कहा जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जमा दर। याद रखिएगा जमा दर कहा जाता है। पच्चीस नंबर है, बहिष्कृत हितकारिणी सभा के संस्थापक कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बहिष्कृत हितकारिणी सभा के संस्थापक थे भीमराव अंबेडकर। और भीमराव अंबेडकर ने इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में की थी। याद रखिएगा कब किया था? उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में। छब्बीस नंबर देखिए, नारद स्मृति से किस वंश के संबंध में जानकारी मिलती है? तो फ्रेंड नारद स्मृति से गुप्त वंश के संबंध में जानकारी मिलती है। ऑप्शन सी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। उसके बाद आप देख रहे हैं ये शुंग वंश है। शुंग वंश जो है इससे ये जो मनु स्मृति से संबंधित है। आइए सत्ताईस नंबर प्रश्न देखते हैं। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन है? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अरुणाचल प्रदेश। न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? अरुणाचल प्रदेश है। अगर आपसे पूछा जाए कि अधिकतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन है तो इसका सही जवाब क्या होता है? Bihar. अट्ठाईस नंबर देखिए, जर्मन सिल्वर मिश्र धातु है। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कॉपर, जिंक और निकेल का। याद रखिएगा कॉपर, जिंक और निकेल का। और देखिए ये सिल्वर जो है इसमें शब्द सिल्वर शब्द है लेकिन इसमें सिल्वर पाया नहीं जाता है। तो ध्यान रखिएगा इस तरह से भी प्रश्न पूछा जाता है कि निम्न में से किसमें सिल्वर नहीं पाया जाता है, तो याद रखिएगा जर्मन सिल्वर में। 29 नंबर है, किस मुगल शासक ने अपना राज्याभिषेक पटना में करवाया था?
तो फ्रेंड्स सर इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी फर्रुखसियर ने, याद रखिएगा। और फर्रुखसियर को मुगल काल का घृणित कायर कहा जाता है, याद रखिएगा, घृणित कायर कहा जाता है किसको? फर्रुखसियर को। तीस नंबर है, किस सिख गुरु ने विद्रोही राजकुमार खुसरो की सहायता धन एवं आशीर्वाद से की थी? तो फ्रेंड ये खुसरो जो थे ये जहांगीर के बेटा था। कौन था? जहांगीर का बेटा था। और 1606 ईस्वी में, याद रखिएगा कब किया था, 1606 ईस्वी में जहांगीर ने खुसरो की सहायता करने के कारण सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव को, याद रखिएगा अर्जुन देव को मरवा दिया था। सिखों के पांचवें गुरु थे अर्जुन देव। उसके बाद फ्रेंड ये जो गुरु तेग बहादुर हैं इनको इस्लाम न स्वीकारने के कारण औरंगजेब ने इनको शीश महल में गुरुद्वारे के निकट, शीश महल के गुरुद्वारे के निकट इनको मरवा दिया था, याद रखिएगा। चलिए इकतीस नंबर प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य हैं? फ्रेंड्स इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में देकर ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको कैसी लगी है कमेंट में ये भी ज़रूर बताइएगा। और फ्रेंड्स अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और फ्रेंड्स वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगता है, आप हमें सपोर्ट, थोड़ा सा सपोर्ट ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और इसे दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक के साथ। Thanks for watching.